Hello everyone, welcome to study I Q. Study I Q के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत का पहला floating liquefied natural gas storage और regasification unit, जिसे हम F S R U बोलते हैं, ये Maharashtra में अभी अभी आया है। तो इसका क्या मतलब है? ये जो जहाज़ है इतना बड़ा, जिसको F S R U बोलते हैं, इसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है और इंडिया को इससे क्या फ़ायदे होंगे? लेकिन इसको समझने के लिए आपको पहले lng के बारे में जानना पड़ेगा कि lng की जो वैल्यू चेन होती है वो कैसे काम करती है। सो lng होती क्या है? पहले हम lng में L हटा देते हैं। L का मतलब होता है लिक्विफाइड। लिक्विफाइड मतलब जो लिक्विड हो, जो तरल हो। नेचुरल gas मतलब प्राकृतिक gas, और नेचुरल gas को नेचुरल gas क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये प्राकृतिक जगह पे मिलती है। ठीक है, ये जैसे कोयला होता है या क्रूड ऑयल होता है, पेट्रोल वगैरह, उसी की तरह हमारी प्रकृति में बनती है। जब जो पौधे हैं, प्लांट और एनिमल, जब वो डीकम्पोज होते हैं फॉर मिलियंस ऑफ ईयर्स हमारी धरती के नीचे दब के हीट और प्रेशर में, तब नेचुरल gas बनती है। तो नेचुरल gas एक नेचुरली अकरिंग हाइड्रोकार्बन gas का मिक्सचर है। नेचुरल gas में सबसे ज़्यादा मीथेन होती है, लेकिन दूसरी gas भी हो सकती हैं, यानी हायर अल्केन भी हो सकते हैं, जैसे ईथेन, प्रोपेन वगैरह भी थोड़ी बहुत प्रोपोर्शन में हो सकते हैं। इसके साथ साथ इसमें carbon dioxide, nitrogen, hydrogen sulphide, helium वगैरह भी हो सकती है, लेकिन ये काम की नहीं है, तो ये इम्प्योरिटीज़ का काम करती हैं। तो मेन इसमें मीथेन होती है, उसके अलावा ईथेन और प्रोपेन वगैरह भी हो सकती है थोड़ी सी। तो इसमें जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं, carbon dioxide, nitrogen, hydrogen sulphide, helium और कई बार वाटर वेपर भी होते हैं जिन्हें हमें निकालना पड़ता है। तो एक बार जब हम नेचुरल gas को निकाल लेते हैं, नेचुरल gas को हम कहाँ से निकालते हैं? नेचुरल gas जो होती है ये वहीं पे होती है जहाँ पे कोल और पेट्रोल होता है, राइट, वहीं से निकाली जाती है, सब सरफेस या समुद्र के नीचे से निकाली जाती है। जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये यहाँ पे समुद्र के नीचे से निकाली जा रही है। उसके बाद हमें इम्प्योरिटीज़ अलग करनी है, तो नेचुरल gas से हमें hydrogen, helium, hydrogen sulphide, water vapour ये सब बाहर निकालने हैं। तो हम नेचुरल gas को प्रोसेस करते हैं, बड़े बड़े प्लांट होते हैं इसके लिए, जिन्हें हम नेचुरल गैस प्रोसेसिंग प्लांट बोलते हैं। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप, नेचुरल gas को हमें लिक्विड में कन्वर्ट करना है। अभी तो ये gas है, तो gas को लिक्विड में कन्वर्ट क्यों करते हैं ये समझिए, क्योंकि हमें इसको करना है ट्रांसपोर्ट, राइट। तो ट्रांसपोर्ट में अगर मान लीजिए आप gas को ट्रांसपोर्ट करते हैं तो उसके दो बहुत बड़े नुकसान हैं। सबसे पहला, gas लीक हो सकती है, gas में आग लग सकती है, यानी सेफ्टी हजार्ड बहुत ज़्यादा है। और दूसरा और जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रीज़न है वो ये कि जो gas होती है वो वॉल्यूम बहुत ज़्यादा लेती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप लिक्विड लेते हैं, मान लीजिए वन किलोग्राम, एज्यूम करते हैं कि इसकी डेंसिटी भी वन है, तो यानी कि एक किलोग्राम या एक लीटर एक ही बात है, राइट, जब डेंसिटी वन होती है तो। तो पानी का एग्जाम्पल लेता हूँ, पानी एक किलो पानी और एक लीटर पानी एक ही होता है क्योंकि पानी की डेंसिटी वन होती है। तो अगर आप एक लीटर पानी लेते हैं एक बर्तन में तो वो बहुत थोड़ी सी जगह घेरेगा, राइट, एक लीटर का बर्तन। लेकिन आप सोचिए एक लीटर gas जो है वो एक पूरे कमरे को, एक पूरे ऑडिटोरियम को, बेसिकली gas को आप जितनी भी जगह दोगे वो उस पूरे को भर लेगी। तो gas जो gas से जब आप उसको लिक्विड में कन्वर्ट करते हो तो उसका जो वॉल्यूम है वो छह सौ गुना कम हो जाता है, यानी कि आप सेम प्राइस में छह सौ गुना ज़्यादा gas ट्रांसपोर्ट कर सकते हो उसे लिक्विड में कन्वर्ट करके। तो नेचुरल gas को हम माइनस टू सिक्सटी डिग्री पे कूल करते हैं और उसको लिक्विड में कन्वर्ट कर लेते हैं, राइट, लिक्विफाई करते हैं। लिक्विफाई टेम्परेचर आप याद रख सकते हैं minus two sixty degree Fahrenheit, इस पे हम उसे करते हैं लिक्विफाइड। अब ये बन जाती है lng यानी liquefied natural gas, और फिर हम उसको शिप या शिप कर देते हैं और उसको स्टोर कर लेते हैं। अब देखिए, अब जो जहाज होते हैं, मान लीजिए इंडिया ने नेचुरल gas को खरीदा, lng को खरीदा कतर से, तो कतर क्या करेगा, जहाज में भर के, इन जहाज को lng कैरियर कहा जाता है क्योंकि ये lng लेकर आते हैं, तो ये है lng कैरियर। ये इंडिया अब पहुंच गए gas को लेकर। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि gas इनमें जो भरी हुई है वो लिक्विड फॉर्म में है अभी तक, राइट। अब ये जहाज जो है इंडिया पहुंच गया। ये है हमारा इंडिया का ऑनशोर फैसिलिटी, जो भी हमारा पोर्ट है, जो टर्मिनल है हमारा, lng टर्मिनल जिसे बोलते हैं। अभी इंडिया में छः lng टर्मिनल हैं, तो वहां पे ये जहाज पहुंच गया। ये है वो lng कैरियर। लेकिन अब यहाँ पे जो lng इसमें भरी हुई है वो minus two sixty degree Fahrenheit या minus one sixty degree Celsius में भरी हुई है। हमें इसको दोबारा लिक्विड से gas में कन्वर्ट करना है और वो काम करेगा fsru. तो fsru क्या करेगा, फ्लोटिंग स्टोरेज, ये स्टोरेज का काम भी कर सकता है ये जहाज, और regasification, regasification मतलब दोबारा उसको लिक्विड से gas में कन्वर्ट करेगा, और एक बार जब वो gas बन गई तो फिर वो हम कहीं भी उसे भेज सकते हैं पाइपलाइन से। समझ में आया fsru का काम क्या होता है? तो भारत जो है lng बहुत ज़्यादा खरीद रहा है। आप देख सकते हैं दो हज़ार चार से लेकर दो हज़ार अठारह उन्नीस तक हमारी जो lng का इंपोर्ट है लगातार बढ़ता जा रहा है। आज भारत दुनिया के टॉप फोर कंट्रीज़ में है lng इंपोर्ट में। lng का इस्तेमाल भारत में बहुत ज़्यादा होने लगा है। lng एक क्लीन gas है, इससे इससे पॉल्यूशन नहीं होता, लेकिन ये रिन्यूएबल नहीं है ऑब्वियसली। ये कोल पेट्रोल की तरह फॉसिल gas है, फॉसिल के साथ ही मिलती है। तो हम कौन कौन से कंट्री से lng खरीदते हैं? मेनली हम खरीदते हैं अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कतर और अब रशिया से भी हमने दो हज़ार अठारह से स्टार्ट कर दी है।
भारत का lng इंपोर्ट लगातार बढ़ा है, राइट, और हमारे देश में जो नेचुरल gas है उसके रिजर्व्स काफ़ी कम हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो हमारा जो प्रोडक्शन है वो लगातार कम हो रहा है। आप इस ग्राफ में देख सकते हैं, हम जो ऑफशोर नेचुरल gas प्रोडक्शन करते हैं वो लगातार कम हो रहा है। इनफैक्ट पचास परसेंट कम हो गया है पिछले सात सालों में। भारत जो अपना खुद का नेचुरल gas बनाता है वो, हमारा अगर खुद का नेचुरल gas रिजर्व्स हम यूज़ करेंगे तो हमें lng की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, उसे लिक्विडफाइड करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, हम उसे डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हमारे पास उतने एक तो रिसोर्सेज नहीं है, टेक्नोलॉजी नहीं है, राइट, कि हम ऑनशोर या ऑफशोर प्रोडक्शन उतना अच्छा कर सकें। और ये जो सेक्टर है काफ़ी स्टैटिक है, इसमें बहुत ज़्यादा ग्रोथ के अपॉर्चुनिटीज़ नहीं हैं डोमेस्टिक। अभी बात चल रही है कि कृष्णा गोदावरी बेसिन वगैरह उनमें प्राकृतिक gas के भंडार मिले हैं, लेकिन उन पर कोई बहुत ज़्यादा काम अभी तक नहीं हो पाया है। जो तेल और gas सेक्टर है इंडिया में वो हमारे आठ कोर इंडस्ट्रीज़ में से आता है। बहुत बड़ा सेक्टर है इसलिए कोर इंडस्ट्री में आता है। और हमारी भारत की सरकार ने ये लक्ष्य रखा है कि दो हज़ार चौबीस तक इस सेक्टर में साठ बिलियन यानी साठ अरब यू एस डॉलर का निवेश किया जाएगा। और हमारा टारगेट ये है कि दो हज़ार तीस तक हमारे देश में जो भी एनर्जी के सोर्सेज हैं उनमें नेचुरल gas का जो शेयर है वो पंद्रह परसेंट होना चाहिए। आज की तारीख में ये सिर्फ छः परसेंट है। जितनी भी हमारे जो एनर्जी सोर्सेज हम यूज़ करते हैं, चाहे वो कोयला हो, चाहे पेट्रोल हो, चाहे कुछ भी हो, उसमें पूरे एनर्जी सोर्सेज में सिर्फ पंद्रह परसेंट पंद्रह परसेंट हम चाहते हैं कि हो जाए। अभी सिर्फ छः परसेंट है, हम चाहते हैं पंद्रह परसेंट नेचुरल gas हो जाए हमारे एनर्जी मिक्स में दो हज़ार तीस तक। और भारत में छः lng टर्मिनल हैं आज की तारीख में। सरकार का यह भी लक्ष्य है कि नए lng टर्मिनल बनाए जाएं और एक हज़ार lng फ्यूल स्टेशन भी पूरे इंडिया में खोले जाएं। ये छः हमारे lng टर्मिनल कौन से हैं ये मैं आपको बता देता हूं, और कुछ नए भी अब बन रहे हैं। सो मुंद्रा है गुजरात में, दाहेज और हजीरा ये भी गुजरात में है, फिर कोंकण ये महाराष्ट्र में है, कोची और एन्नोर, ठीक है। तो ये छः अभी हैं और जो नए बन रहे हैं वो हैं जाफराबाद, छारा दोनों गुजरात में हैं, Jaigarh और धामरा, राइट। तो Jaigarh जो है वो कहाँ है? Jaigarh है रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में, जो एकदम कोस्ट पे आता है महाराष्ट्र के। तो अभी अभी क्या हुआ है, अभी अभी ये जो fsru है, अब आप fsru समझ गए होंगे क्या होता है। तो इस जहाज का नाम है होज जायंट। ये एक कंपनी है एच एनर्जी, उसका जहाज है, सिंगापुर से चला था और इंडिया में Jaigarh टर्मिनल पे पहुंच गया है महाराष्ट्र के, राइट। और Jaigarh टर्मिनल रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में आता है। ये भारत का पहला fsru है। ये क्या करेगा? regasification भी करेगा और साथ में स्टोरेज का भी काम करेगा। तो ये भारत का पहला F S R U based L N G regasification terminal है। इससे भारत में एक नया अध्याय शुरू हो गया है। हम lng इंफ्रास्ट्रक्चर को जो तैयार कर रहे हैं उसमें बहुत ज़्यादा ग्रोथ इसकी वजह से होगी। इससे भारत की जो नेचुरल gas इंपोर्ट कैपेबिलिटी है वो भी बढ़ेगी और ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी है। एक और फायदा होता है fsru का, वो ये कि एक चलता फिरता जहाज है तो आप इसे कहीं और भी रीलोकेट कर सकते हैं। कल मान लीजिए हमारा मन करता है कि हम भारत के ईस्टर्न कोस्ट पर इसे ले जाएं तो हम वहां भी इसे स्टेशन कर सकते हैं।
और जो ये पोर्ट है Jaigarh पोर्ट, ये नया बना है अभी अभी। ये महाराष्ट्र का पहला डीप वाटर चौबीस घंटे चलने वाला प्राइवेट पोर्ट है महाराष्ट्र का। और ये जो जहाज आया है होज जायंट, इसकी कैपेसिटी है एक लाख सत्तर हज़ार क्यूबिक मीटर और ये लगभग छः मिलियन टन gas के इक्विवेलेंट भारत को सप्लाई कर सकता है। और दस साल के लिए ये स्टेशन किया गया है एच एनर्जी कंपनी के द्वारा। इतना ही नहीं, इससे जो भी lng हमें मिलेगी, रीगैसिफाइड lng दोबारा gas में बना के, तो वो छप्पन किलोमीटर लंबी Jaigarh से दाभोल तक जो नेचुरल gas पाइपलाइन है उससे कनेक्ट कर दी जाएगी और इससे ये नेशनल gas ग्रिड से भी कनेक्ट हो जाएगा। यानी lng टर्मिनल जो है Jaigarh वाला, वो Jaigarh Dabhol natural gas pipeline के through natural national gas grid से भी कनेक्ट हो जाएगा। और हमारा एक प्रोजेक्ट भी चल रहा है जिसमें हम कई इस तरह की पाइपलाइन बना रहे हैं नेचुरल gas के लिए, जिसका नाम है प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा, ऊर्जा गंगा परियोजना। तो ये था हमारा वीडियो, भारत का पहला floating L N G storage and regasification unit यानी F S R U India पहुंच चुका है, होज जायंट। I hope आपने lng वैल्यू चेन भी समझी और आपने समझा कि इस जहाज के भारत में आने के क्या मायने होंगे। Thank you for watching study I Q.